दोस्तों, वैसे फिल्मों में कई मशहूर अभिनेताओं ने हीरो के रूप में लोकप्रियता बटोरी तो कईयों ने विलेन के रूप में अपना नाम बनाया, लेकिन बहुत कम ही कलाकार हुए जिन्होंने हीरो, विलेन और एक राजनेता के रूप में दर्शकों के बीच अपना नाम बनाया। आज हम जिस अभिनेता की बात करने वाले हैं, उसने अपने जीवन में सपोर्टिंग एक्टर, हीरो, विलेन और एक पॉलिटिशियन के रूप में खूब नाम कमाया। उसने हीरो के रूप में दर्शकों से प्यार हासिल किया तो एक विलेन के रूप में नफरत भी बटोरी। अपने दमदार अभिनय से उसने अपने चाहने वालों को काफी रोमांचित किया। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं 80 के दशक में अभिनय की दुनिया में ऊंचाइयों को छूने वाले मशहूर अभिनेता Raj Babbar के बारे में। जी हां, और उनकी प्रोफेशनल लाइफ से ज्यादा उनकी पर्सनल लाइफ चर्चा में रही। कई सुपरहिट फिल्मों में हीरो का काम कर चुके Raj Babbar ने कई फिल्मों में विलेन का भी शानदार अभिनय किया और दर्शकों को एंटरटेन किया। आज के इस वीडियो में हम आपको उनके शुरुआती जीवन, फिल्मी करियर, निजी जीवन और पॉलिटिकल करियर के बारे में बताएंगे। साथ ही उनके जीवन से जुड़े कुछ किस्सों को सामने रखेंगे, तो जानने के लिए वीडियो के अंत तक बने रहें। उनका जन्म 23 जून साल उन्नीस सौ बावन को उत्तर प्रदेश के टुंडला में एक हिंदू परिवार में हुआ था। उन्होंने आगरा से अपनी शुरुआती पढ़ाई और कॉलेज की पढ़ाई पूरी की। उसके बाद अभिनय में शौक रखते हुए उन्होंने दिल्ली के नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा से एक्टिंग की बारीकियां भी सीखी। एक्टिंग सीखने के बाद उन्होंने एक्टिंग में अपना करियर बनाने के लिए माया नगरी शहर मुंबई में जाने का फैसला किया। मुंबई पहुंचकर उन्होंने फिल्मकारों से काम मांगना शुरू किया। हालांकि एक्टिंग की पढ़ाई करने की वजह से उन्हें उनकी पहली फिल्म पाने में ज्यादा दिक्कतों का सामना नहीं करना पड़ा। आखिरकार साल 1977 में उन्होंने bollywood फिल्म किस्सा कुर्सी का से अपने अभिनय करियर की शुरुआत की। हालांकि इस फिल्म में उन्होंने एक सहायक भूमिका निभाई थी, जिससे उन्हें कुछ खास फायदा नहीं हुआ। इसके अलावा इस फिल्म को बॉक्स ऑफिस पर दर्शकों से कुछ खास प्यार भी नहीं मिला। करीब 3 साल बाद वह साल 1980 में अपनी दूसरी bollywood फिल्म में नजर आए, जिसका शीर्षक है आप तो ऐसे ना थे। इस फिल्म में Raj Babbar मुख्य भूमिका में नजर आए और उनके साथ कई अन्य कलाकार भी इस फिल्म में शामिल थे, जैसे रंजीता कौर, दीपिका पराशर, मदनपुरी, ओमपुरी, राज मेहरा। इस फिल्म को आज भी इसके गाने तू इस तरह आज भी मेरी जिंदगी में शामिल है से याद किया जाता है। वैसे फिल्म की कहानी को कुछ खास पसंद नहीं किया गया था। अपनी दूसरी फिल्म के बाद Raj Babbar अपनी तीसरी फिल्म जज्बात में दिखाई दिए। ये फिल्म भी 1980 में ही रिलीज हुई थी, जिसे सूरज प्रकाश द्वारा निर्देशित किया गया था। ये एक रोमांटिक ड्रामा फिल्म थी और इसमें Raj Babbar इंस्पेक्टर कुमार की मुख्य भूमिका में नजर आए, जबकि जरीना वहाब भी सपना की मुख्य भूमिका में दिखाई दी।
इस फिल्म में कई अन्य कलाकारों ने भी अपना अहम योगदान दिया था। हालांकि इस फिल्म को बॉक्स ऑफिस पर एवरेज प्यार मिला और ये औसत कमाई ही कर पाई। साल 1980 में ही वह अपनी चौथी फिल्म में अभिनय करते हुए दिखाई दिए। इस फिल्म में वह सेकंड लीड रोल में नजर आए। वैसे उनकी चौथी फिल्म का शीर्षक है सौ दिन सास के, जिसमें अशोक कुमार, नीलू फुले और रीना रॉय लीड रोल में दिखाई दिए। दोस्तों 1980 का सन उनके लिए काफी अच्छा था क्योंकि इस साल उनकी बैक टू बैक कई फिल्में आईं, जिसमें से तीन के बारे में हमने पहले ही जिक्र किया। अगला है छन परदेशी, जो कि एक पंजाबी फिल्म थी, और उसके बाद वह इंसाफ का तराजू, हम पांच और साजन मेरे मैं साजन की जैसी bollywood फिल्म में दिखाई दिए। फिल्म इंसाफ का तराजू बॉक्स ऑफिस पर एक सफल फिल्म रही, जिसे बी आर चोपड़ा द्वारा निर्देशित और निर्मित किया गया था। Raj Babbar, जीनत अमान, दीपक पराशर और पद्मिनी कोल्हापुरी इस फिल्म में काफी शानदार अभिनय करते हुए दिखाई दिए। पद्मिनी कोल्हापुरी को इसमें बेहतरीन अभिनय करने के लिए बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस का फिल्म फेयर पुरस्कार भी दिया गया था। इस फिल्म के बाद राज कई अन्य फिल्मों में नजर आए, जैसे कलयुग, राज, अरमान, प्रेम गीत, उमराव जान, दौलत, भीगी पलकें, जीवन धारा, निकाह और अर्पण। साल उन्नीस सौ तिरासी में आई फिल्म अगर तुम न होते को, जिसे लेख टंडन द्वारा निर्देशित किया गया था, दर्शकों द्वारा काफी प्यार मिला। इस फिल्म में राजेश खन्ना, Raj Babbar के साथ अभिनेत्री रेखा भी दिखाई दी। Raj Babbar इसमें राज बेदी की सहायक भूमिका में नजर आए और उनके बेहतरीन अभिनय के लिए उन्हें बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर के रूप में नॉमिनेशन भी प्राप्त हुआ। इसके अलावा फिल्म में कई अन्य कलाकारों ने अपना अहम योगदान दिया था, जिसमें मदन पुरी और असरानी जैसे कलाकार शामिल थे। जैसे कि हमने बताया कि बॉक्स ऑफिस पर रिलीज होने के बाद इस फिल्म को दर्शकों से काफी प्यार मिला, तो सिर्फ प्यार नहीं बल्कि ये सुपरहिट रही और इसे कई सिनेमा हॉल में सिल्वर जुबली घोषित किया गया। इस फिल्म से Raj Babbar को दर्शकों के बीच काफी लोकप्रियता हासिल हुई और वह दर्शकों के बीच एक हीरो के तौर पर उभर कर सामने आए। दोस्तों, आगे उन्होंने मैं आवारा हूँ, मजदूर जीने नहीं दूंगा, घायल, आंखें और जिद्दी जैसे शानदार फिल्मों में अभिनय किया। उनकी आखिरी bollywood फिल्म थी फोर्स टू, जिसमें वह मनीष सिंह राजपूत के रूप में एक कैमियो रोल में दिखाई दिए। आपको बता दें कि उन्होंने फिल्मों के अलावा कई टीवी धारावाहिकों में भी अभिनय किया है। वेल, अभिनय के साथ उन्होंने राजनीति में भी खूब वाहवाही लूटी। जी हाँ, एक पॉलिटिशियन के रूप में वह दर्शकों के बीच साल उन्नीस सौ नवासी में आए। उन्नीस सौ नवासी में वह जनता दल से जुड़े। वहीं उन्नीस सौ चौरानवे से लेकर उन्नीस सौ तक वे राज्यसभा के मेंबर भी रहे। 2006 में समाजवादी पार्टी से निकलने के बाद उन्होंने कांग्रेस पार्टी को ज्वाइन किया। उसके बाद साल 2018 में उन्होंने उत्तर प्रदेश कांग्रेस कमेटी के प्रेसिडेंट पद से इस्तीफा दे दिया। तो कुछ इस तरह रहा उनका पॉलिटिकल करियर। उनके पॉलिटिकल करियर में काफी उतार चढ़ाव भी देखने को मिले। दोस्तों, बात करें उनके निजी जीवन की तो उनके निजी जीवन की कहानी काफी रोचक है। 21 नवंबर साल 1975 को अपनी पहली पत्नी नादिरा बब्बर के साथ शादी के बंधन में बंधे राज बब्बर कुछ साल बाद bollywood की मशहूर अभिनेत्री स्मिता पाटिल को दिल दे बैठे। दोनों के बीच प्यार इस कदर परवान चढ़ा कि दोनों ना चाहते हुए भी लिव इन रिलेशनशिप में रहने लगे। पहली पत्नी और बच्चे होने के बावजूद भी वह स्मिता पाटिल के साथ लिव इन रिलेशनशिप में रहते थे। ये बात है 80 के दशक की, जब शादी के बिना इस तरह के रिश्ते को काफी अलग नजरों से देखा जाता था, लेकिन फिर भी दोनों ने इस तरह का बोल्ड डिसीजन लिया। आपको बता दें कि स्मिता पाटिल ये जानते हुए भी कि उनकी वजह से किसी का घर बर्बाद हो रहा है, खुद को नहीं रोक पा रही थी। खैर, उन्नीस सौ तिरासी में राज बब्बर ने अपनी पहली पत्नी को तलाक दे दिया और स्मिता पाटिल से विवाह कर लिया। साल 1986 में स्मिता पाटिल को एक बेटा हुआ जिसका नाम प्रतीक बब्बर है। वैसे आगे हम राज बब्बर के सभी बच्चों के बारे में बात करेंगे। फिलहाल वीडियो में आगे बढ़ें तो 80 के दशक में 31 साल की उम्र में जब स्मिता पाटिल की मृत्यु हो गई तब वह अपनी पहली पत्नी नादिरा के पास वापस लौट गए और आज तक दोनों साथ में हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि खबरों के मुताबिक 80 के दशक में ही राज बब्बर और अभिनेत्री रेखा के बीच अफेयर के चर्चे हो रहे थे। हालांकि दोनों के बीच बात आगे नहीं बढ़ी और दोनों के रास्ते अलग हो गए। बात करें राज बब्बर के बच्चों की तो उनकी पहली पत्नी नादिरा से उनके दो बच्चे हुए थे, जिनमें से एक बेटी थी और दूसरा बेटा। उनकी बेटी जूही बब्बर का जन्म साल उन्नीस सौ उनासी में हुआ था, जो एक अभिनेत्री हैं। उनके पहले पति का नाम बेजॉय नाम्बियार है, जिनसे उन्होंने 2007 में विवाह किया और 2009 में दोनों एक दूसरे से अलग हो गए। उसके बाद वो 2011 में अनूप सोनी के साथ शादी के बंधन में बंधी। अनूप एक एक्टर हैं और दर्शकों के बीच काफी पॉपुलर है। खबरों के मुताबिक जूही का एक बच्चा है। वहीं राज बब्बर के बेटे आर्य बब्बर का जन्म 1981 में हुआ था और वे भी एक अभिनेता हैं। उन्होंने बिग बॉस के 8वें सीजन में हिस्सा लिया था। उनकी पत्नी का नाम जैस्मिन पुरी है, जिनसे उन्होंने 2016 में विवाह किया था। जबकि स्मिता पाटिल के बेटे प्रतीक बब्बर भी एक अभिनेता और मार्शल आर्टिस्ट हैं। उनकी एक्स वाइफ सान्या सागर एक फिल्म प्रोड्यूसर हैं, जिनसे उन्होंने 2019 में शादी की थी और 2023 में दोनों ने एक दूसरे से तलाक ले लिया था। बात करें राज बब्बर के माता-पिता की तो उनके पिता का नाम कुशल कुमार बब्बर है, जो अब इस दुनिया में हैं या नहीं इसके बारे में कोई जानकारी नहीं है। वहीं उनकी माता का नाम शोभा रानी है। राज बब्बर 7 भाई बहनों में से एक हैं। उनके दोनों भाइयों का नाम किशन बब्बर और विनोद बब्बर है।
जिनमें से विनोद बब्बर अब इस दुनिया में नहीं है। उनकी चारों बहनों का नाम शशि वर्मा, किरण चंडोक, सुमन मल्होत्रा और अंजू सहदेव है। दोस्तों, इसमें कोई शक नहीं है कि Raj Babbar एक मंझे हुए अभिनेता हैं। उन्होंने अपने अभिनय से सभी दर्शकों को काफी रोमांचित किया है, कभी हीरो के रूप में तो कभी विलेन के रूप में। उन्होंने हर तरह से अपने चाहने वालों को एंटरटेन किया। आज वह इकहत्तर वर्ष के हो गए हैं और अपने जीवन में काफी खुश हैं। हम उनकी अच्छी सेहत की कामना करते हैं और ये उम्मीद करते हैं कि आपको उनकी ये जीवनी पसंद आई होगी। अगर आप उन्हें पसंद करते हैं तो वीडियो को लाइक जरूर करें और ऐसी ही अनसुनी जीवनी के बारे में जानने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।